प्रेंट्स ये अबय यादब जी है जिन्होंने हमें ये वीडियो बनाकर भेजी है अबय यादब जी आपका बहुत-बहुत शुक्रिया वीडियो भेजने के लिए बीसलपूर के रहने वाले हैं अबय आदब जी ये एक स्टुडेंट है और इन्होंने हमें वीडियो बना कर भीजी है उम्मीद करते हैं वह विश में ऐसे ही वीडियो देते रहेंगे आप हाई फ्रेंड्स मैं वेलकम करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल पीवी टी मैक्स पर दोस्तो आज की वीडियो हम वीसलपूर इस्टेशन की नई अपडेट लेकर आए हैं हमारे साथ वीडियो पर बने रहेगा नए दरशक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही में बैल आइकन को भी दबा ले आने वाली वीडियो की लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए दोस्तो वीसलपूर इस्टेशन के प्लेट फार्म नंबर एक से दोस्तो सारा व्यू दिखा रहे हैं और आगे चलते जाएंगे और सारी अपडेट इस वीडियो में देंगे दो दोस्तों यहां से नदर डाल लीजिएगा यह देखिए दोस्तों टिकट काउंटर एकदम रेडी हैं बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और बाहर पार्किंग एरिये में दोस्तों कुछ काम हो रहा है स्टेशन की जो बिल्डिंग है उसका साफ सफाई और पेंटिंग का काम ल पूरे इस्टेशन का निरक्षड किया पिलीवीच से वीछ तक के सारे स्टेशनों का निरक्षड किया और खास तोर पर दोस्तों यहां पीछल पूर काहरी की समीच치ा की और और जो फुट ओवर विरिज का काम है दोस्तों इसको तेजी से करने की इदायत दी और उन्होंने कहा इसका काम जल से जल पूरा किया जाए फिलाल फिलेट फार्म नमबर एक से दोस्तों हम चल कर दिखा रहे हैं कितना काम हो चुका है बिसल पूर इस्टेशन पर फिलेट फार्म नमबर एक से सीधे ओवर विरिज की तरफ चल रहे हैं और सामने दोस्तों दो नमबर पिलेट फार्म है फिलाल यहां से जो दोस्तों कं इनटो वीडियो में देख चुके हैं और अगर आप भी वीडियो एशाही दिखाएंगे जैसे अब यादब जी का दिखाया ओर में आप वीडियो भीडियो बेजना चाहें तो हमारा नमबर डिस्कप्शन में मौजूद है फिलाल हमारा नमबर है 9837290507 दोस्तों ये नमबर हमारा वाटसप नमबर है इस पर आप हमें वीडियो बना कर भेश सकते हैं रेलवे के किसी भी कॉंटेंड और किसी इस्टेशन के वर्क की फिलाल यहां पर दोस्तों देखिए फर्श पर टीन शैट डालने का काम अभी शुरू नहीं हुआ है टीन सैट के लिए केवल कैचिया ही डाल दी गई है फुट ओवर बीज के लिए दोस्तों कैची बनाई जा रही है और सामने जो इस टैप है उसके लिए दोस्तों यह देखिए इस टैप बनाने का काम भी दोस्तों शुरू हो गया है कैची डालने का फिलाल जब कल डियारम एके सिंग का निर्ख्षण यहां पर हुआ है दोस्तों काफी बारिकी से हर्चीज का निर्ख्षण क्या उन्होंने और काम में तेजी लाने के लिए एदाय दिये और दस फरवरी को दोस्तों 95% CRS होने की संभावना उन्होंने व्यक्त की और कहा दोस्तों के दस फरवरी को जल स्यारस कराने की पूरी कोशिश करेगी हमारी टीम फिलाल यहां से नज़र डाल लीजिये ओवरवि disrupt का काम दोस्तों हो रहा है और थोड़ा धीमी गत्री हो गई है ओवरविर्ज की जो काम करने की लेकिन कल से कुछ काम में दोस्तों सुधा रहा है और कुछ काम बड़ा है बिशल पूर इस्टेशन पर यहां سے नजर डाल लीजेगा प्लेट फार्म नंबर एक से शायामपुर की दिशा है और यह ओवर विरिज दोस्तों देखिए स्टैप बनाने का काम चला है पिलीवीद की दिशा अब में ओवर विरिज बनाये जा रहा है फिलाल दोस्तों पानी की टंकिया और जो यातरी सुविदा है उस पे विशेज ध् स्टैशन क्या उन्होंने और कारिये की समिक्षा की फिलाल यहां से नज़र डालीजिएगा विशलपूर इस्टेशन का दोस्तों वांड डिवाल भी लगा दी गई है अब हम दोस्तों आगे चलकर आपको दिखाते हैं और प्लेट फार्म नंबर दो की अपडेट भी दोस् पूरा हो चुका है और दसे रास्ता रोकने के लिए दोस्तों बेरिकेट लगा दी गए यहां से तोड़ा सा काम पेंडिंग में पड़ावा है यह भी हो जाएगा जब सियारस होगा जब तक लोस्तों उमीद हैं कि विसलपूर में दोस्तों बहुत काम निप्ठा लिया जा नहीं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद पिर मिलते हैं दोस्तों किसी दूसरी वीडियो के साथ तक के लिए गुड़ बाई